आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, study iq पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, egypt की TikTok Girls कौन हैं, ये दो आपको दिख रही हैं। ये दोनों TikTok Girls है। tik tok पे ये वीडियोस बनाती थी। अब देखिए, वैसे तो हम tik tok को एक विलन की तरह देखते हैं। मेरे हिसाब से भी tik tok एक मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं था, एकदम tik tok पसंद नहीं था, और मुझे खुशी भी हुई थी जब वो बैन हुआ था। लेकिन tik tok पे सारी चीजें गलत नहीं थी, कुछ चीजें बहुत अच्छी भी थी। TikTok Girls को दो साल बाद जेल से रिलीज किया जा रहा है, तो ये egypt की TikTok Girls कौन है, हम इस लेक्चर में जानेंगे। दोस्तों, हमने Test Series लॉन्च की है। आईबी की Test Series सिर्फ आपको पांच सौ रुपए में मिल जाएगी। अट्रैक्टिव डिस्काउंट से जरूर अवेल करें। इंस्टा पे मैं आ गया हूं, आठ से दस बजे तक मैं क्वेरीज तो आंसर करता ही हूं। साथ ही साथ अगर आप मुझसे वन टू वन इंटरेक्ट करना चाहते हैं तो मैं अपडेट्स डालूंगा इंस्टा पे, तो आप मुझे फॉलो करिए। देखिए, ये जो दो egyptian girls हैं, इनको दो साल बाद रिलीज किया जा रहा है egypt की जेल से। फाइनली कोर्ट ने इनको मंगलवार को रिलीफ दी कि ठीक है, तुमको अब हम छोड़ते हैं, ठीक है। अब tik tok पे आपको पता ही है वीडियोस डाले जाते हैं। इन्होंने इनडिसेंट वीडियोस डाले थे, इसलिए इनको गिरफ्तार किया गया था, ऐसा egypt, egyptian अथॉरिटीज का कहना था। फतेह एल सीसी ने यही सोचा होगा कि यार ये तो बड़ा खतरनाक हो रहा है, मैं बताऊंगा कैसे। कारण इसके पीछे कुछ और है जो इसको गिरफ्तार। देखिए, egypt की अगर हम बात करते हैं तो egypt की, egypt का इतिहास मैंने पूरा कवर किया है। आपको पता ही है कि 1956 में रेवोल्यूशन आया था, गमाल अब्दुल नसीर जो है वो राष्ट्रपति बने थे यहाँ के। उसके बाद फिर अनवर सादत आए, फिर उसके बाद आपके होस्नी मुबारक आए, और फिर अभी फतेह एल सीसी हैं। इन चारों की बायोग्राफी यानी कि 1949 से लेकर और पूरा अभी तक का इतिहास, 2020 तक का इतिहास मैंने egypt का कवर किया है। तो egypt की हिस्ट्री कवर्ड है, आप देख लीजिएगा। तो अगर हम देखते हैं egypt, egypt अपने पिरामिड्स के लिए फेमस है भाई। egyptian सिविलाइजेशन जो है वो वन ऑफ द एंशिएंट है, जबरदस्त सिविलाइजेशन, काफी लिबरल सिविलाइजेशन थी। नॉर्थ अफ्रीका में egypt है। उसके बाद egypt पे जब इस्लाम फैला तो egypt, मतलब जब इस्लाम ने, इस्लाम का उदय हुआ और उसका फैलाव हुआ तो ऊपर से नीचे लेके नीचे तक अफ्रीका में इस्लाम चला गया। तो egypt में फिर इस्लामिक कल्चर फला फूला। अब हम ये देखते हैं कि egypt में बहुत ही वक्त से, आज से नहीं, 1950 के बाद से, क्योंकि भाई egypt बाद में कॉलोनियल अथॉरिटीज के पास आ गया, फ्रांस के पास आ गया, तो आज से नहीं बहुत वक्त से egypt में एक कट्टरता है, लेकिन इतनी ज्यादा कट्टरता नहीं है जितनी और, और मिडिल ईस्ट नेशंस में हम देखते हैं। वहां पे egypt जो है, जैसे सबसे अगर लिबरल कंट्री की बात करें जहां पे इस्लाम है, वो है टर्की। ठीक है, टर्की काफी ज्यादा लिबरल है क्योंकि वहां पे यूरोपियन कल्चर भी चलता है।
अगर हम बात करते हैं egypt की, तो ये भी लिबरल है, इतना ज्यादा नहीं, लेकिन फिर भी यहां पे औरतों को राइट्स हैं। लेकिन दोस्तों काफी वक्त तक अथॉरिटेरियन स्टेट है, मतलब अथॉरिटेरियन रिजीम है, एक ही इंसान की यहां पर सत्ता चलती है। होस्नी मुबारक जो कि उन्नीस सौ तिरासी से लेकर 2011 तक इतने सालों तक, तीन दशकों तक राष्ट्रपति रहे, अरब स्प्रिंग में उन्होंने स्टेप डाउन किया। अरब, अरब स्प्रिंग पे भी मैंने पूरा लेक्चर लिया है। 2013 में फतेह एल सीसी आए। फतेह एल सीसी जब आए, क्योंकि देखिए 2011 के बाद क्या हुआ था कि यहां पे लोग जो है वो डेमोक्रेसी की मांग कर रहे थे, तहरीर स्क्वायर पे सब जमा हो गए और ऊपर से विमान जा रहे हैं और वो, वो लोग बोल रहे थे कि गिरा दो, बम गिरा दो, मर नहीं आए, हमको डेमोक्रेसी चाहिए। तो यहां पे मिलिट्री को लगा कि यार कुछ ना कुछ करना पड़ेगा वरना गड़बड़ हो जाएगी। तो मिलिट्री की पार्टी नहीं, पार्टी नहीं यहाँ पे, मतलब देखिए पूरा यहाँ पे बैकग्राउंड जो है वो मिलिट्री का ही था। मिलिट्री ने टेक ओवर किया, लेकिन एक पार्टी को नॉमिनेट किया, वहां से एक इंसान खड़ा हुआ और वो इलेक्शन जीत गया। अभी भी अगर हम इनडायरेक्ट रूल देखें ना तो मिलिट्री का ही है। तो फतेह एल सीसी जो है 2013 में आए। अब दोस्तों यहां पे कल्चर, जैसा कि मैंने बताया कि औरतों के लिए सही नहीं है, सही इन द सेंस कि औरतों को इतनी ज्यादा फ्रीडम नहीं है। तो जब इन औरतों ने वीडियोस डालने शुरू किए, ये कोई ऐसा गलत वीडियो नहीं डालती थी, औरतों के वुमेन एम्पावरमेंट पे वीडियोस डालती थी, औरतों को क्या करना चाहिए, उनको कितनी फ्रीडम होनी चाहिए, ये सब डालती थी। ये वहां के अथॉरिटीज को पसंद नहीं आया। उनको लगा कि हमारे कल्चर पे ये सीधा अटैक कर रही हैं और ये नग्नता फैला रही है, इसलिए इनको गिरफ्तार कर लो। लेकिन दोस्तों विद्रोह ऐसे ही जन्म लेता है, जो चीज आपको नहीं करने को बोली जाएगी और अगर आपको लगता है कि उससे कुछ बदलाव आएगा तो वही करेंगे। तो egypt में यही हुआ। ये इन शॉर्ट स्टोरी है। और देखते हैं आगे क्या हुआ। जो ये दो लड़कियां हैं, एक का नाम है मावदा अल हदम और दूसरे का नाम है हनीन होसम। तो ये दो औरतें हैं, मावदा अल हदम और हनीन होसम। इनको tik tok Girls बोला जाता है। जुलाई में इनको दो साल की सजा हुई थी। सॉरी यार, मैंने दो साल बाद बोल दिया, एक्चुअली इनको दो साल की सजा हुई थी। तो ये थोड़ा सा एक और करेक्शन यार, मुझे, अरे देखो मैंने यही बोल दिया था कि फ्रांस ने egypt को कॉलोनाइज किया। देखिए फ्रांस egypt में था लेकिन अठारह सौ बयासी तक, उसके बाद ब्रिटिश आ गए, ठीक है। तो egypt उन्नीस सौ छप्पन में egypt ने ब्रिटिशर से आजादी ली। तो ये भी थोड़ा सा करेक्शन यार, एक्चुअली फ्लो फ्लो में ना कभी कभी कुछ चीजें थोड़ी गलत निकल जाती हैं, तो एकदम से जब मुझे याद आता है तो मैं उसको करेक्ट कर लेता हूं। तो दो साल के लिए इनको जेल में डाला गया था। जुलाई में इनको सेंटेंस किया गया था, क्योंकि यहां पे सोसाइटी की जो वैल्यूज हैं, पब्लिक मॉरल्स हैं, अपने वीडियोस के थ्रू ये दोनों लड़कियां ब्रीच कर रही थी, मतलब एक तरीके से सोसाइटी को बिगाड़ रही थी, तो सोसाइटी को और ना बिगाड़े इसलिए इनको जेल में डाल दिया। अब यहां पे कोर्ट ने, मतलब इन्होंने अपील की कि भाई ऐसा कैसा, हमने तो ऐसा कुछ किया नहीं, तो दोनों लड़कियों ने अपील की और उसके बाद फिर अभी कोर्ट ने इनको रिलीज कर दिया है। आप देख सकते हैं debauchery मतलब समझते हैं ना, वो इंसान जो सेक्स, न्यूडिटी, अल्कोहल, ड्रग्स में बिल्कुल डूबा हुआ होता है, जो इंसान अनैतिक चीजें फैलाता है, ठीक है, बहुत इसी में इंडल्ज रहता है, उसी को debauchery कहते हैं। तो होसाम और आदम ने ये बहुत ज्यादा पॉपुलर थे और tik tok अब तो बैन है, भारत में तो बैन ही है, ठीक है, हर जगह लेकिन बैन नहीं है। तो वीडियो शेयरिंग ऐप है और ये egypt में काफी ज्यादा लोग इसको इस्तेमाल भी करते हैं। अब कोविड नाइनटीन में भी जब सरकार ने रिस्ट्रिक्शन लगा दी तो और ज्यादा वीडियोस आने लगे, लोग और ज्यादा इसका इस्तेमाल करने लगे। होसाम की बात करें तो ये कॉलेज स्टूडेंट है आर्कियोलॉजी की और इनको अप्रैल में अरेस्ट किया गया था। इन्होंने तीन मिनट का वीडियो tik tok पे डाल दिया था और इन्होंने ये बोला था कि गर्ल्स जो हैं, लड़कियां जो हैं, वो भी वीडियोस बनाएं, मेरी तरह वो भी वीडियोस बनाए लाइकी ऐप पे और पैसे कमाएं। जब इनको अरेस्ट किया गया, अब देखिए ये कोई ऐसी वैसी लड़की नहीं है, इनके 1.3 मिलियन 13 लाख फॉलोअर्स थे tik tok पे, काफी ज्यादा फैन फॉलोइंग है। आदम की बात करें तो ये 20 साल की ट्वेंटीज में है, अर्ली ट्वेंटीज में है, 22-23 साल की है। एक महीने बाद मई में इनको अरेस्ट कर लिया गया। अब ये सैटायरिकल वीडियोस, ये तंज कसती थी egypt में जो सोसाइटी है ना, जो एक तरीके से डेमोक्रेसी का मुखौटा है, जो औरतों को इतने राइट्स नहीं है वहां पे, अथॉरिटेरियन रिजीम में सबसे ज्यादा अगर किसी को नुकसान झेलना पड़ता है वो औरतें हैं, उनसे सारे राइट्स छीन लिए जाते हैं। तो इस तरीके के जो राइट्स उनको नहीं दिए हैं, तो सटायर मतलब तंज कसती थी, टॉन्ट मारती थी बार बार egyptian गवर्नमेंट और अथॉरिटीज पे। अब इनके भी 31 लाख फॉलोअर्स आपके tik tok पे और 16 लाख फॉलोअर्स इंस्टाग्राम पे थे। तो दोनों को ही, और इनके साथ तीन और थे जिनके ऊपर यह आरोप लगा था, अगेन debauchery का आरोप, ठीक है। अब देखिए egypt में ये अगर मान लीजिए कि आप इस तरीके के वीडियोस बना रहे हैं और अथॉरिटीज के खिलाफ खड़े हो रहे हैं, स्पेशली लड़कियां, तो उनके ऊपर यह आरोप यही debauchery में ही जेल में पकड़ के डाल दिया जाता है, ठीक है, कि ये तो गलत चीजें कर रहा है, ये नग्नता फैला रहा है, ये शराब को प्रमोट कर रहा है, इस तरीके से, ठीक है। तो यहां पे होसम, अदम और तीन, मतलब टोटल पांच लोगों को उठा के जेल में डाल दिया गया। अब जुलाई में अदम और होसम जो थे, तीन लोगों के साथ, मतलब टोटल पांच लोग, इनको दो साल की सजा थी और चौदह लाख इंडियन रुपीस में चौदह लाख, थ्री लाख egyptian पाउंड, मतलब लगभग चौदह लाख रुपए का इनको फाइन देना था। पांचों को चौदह चौदह लाख रुपए का फाइन देना था। अब होसम जो थे उनको सारे चार्जेस से हटा दिया गया जब इन्होंने अपील की, लेकिन अदाम और बाकी जो तीन थे उनको अभी भी फाइन्स देना है। तो यहां पे होसम जो है continues to face charges of human trafficking, human trafficking का भी इन पे आरोप लगा है। होसम और अदाम के साथ जो बाकी तीन लोग थे वो कौन थे ये अभी तक आइडेंटिफाई नहीं हो पाया जाता है, नहीं है। अब देखिए यहां पे जो ऑब्जर्वर्स है, मैंने अभी आपको बता दिया, इसीलिए पहले ही बैकग्राउंड बता दिया कि किस तरीके की औरतों की हालत है egypt में। ऑब्जर्वर्स ये कहते हैं कि देखिए जितनी गल्फ कंट्रीज हैं, egypt थोड़ा सा लिबरल है, टर्की सबसे ज्यादा लिबरल है, ठीक है, और egypt जो है उसके बाद आता है। egypt में काफी मतलब है औरतों का, ऐसी बात नहीं कि एकदम ही उनको मतलब बंद होके रहना है और बाहर नहीं निकल सकते, जैसे कुछ देशों में है, कुछ ऐसे देश है जहां पे औरतों को ऐसे रखा जाता है, लेकिन egypt लिबरल्स है। लेकिन कंजर्वेटिव्स लगातार उनकी पर्सनल फ्रीडम्स को अटैक करते हैं। फतेह एल सीसी जब से 2013 में पावर में आए हैं तब से लगातार कोई भी ऐसा इंसिडेंट हो रहा है तो सीधा औरतों को उठा के जेल में डाल देते हैं। पिछले ही साल दोस्तों egypt की जो पार्लियामेंट है उन्होंने tik tok के ऊपर यह आरोप लगाए थे कि इमोरलिटी न्यूडिटी को फैला रहा है, और यह भी बोला था सरकार ने कि इस ऐप को बैन कर दो। जून में जो बेली डांसर है समा अल मासरी, इनको भी तीन साल की सजा मिली थी। सेम चीज इंसाइटिंग debauchery. आप देख सकते हैं ना कि ये वाला जो, देखिए कुछ ऐसे कानून होते हैं जो सरकार के लिए इस्तेमाल होते हैं, ठीक है। सरकार जो है इनको अपने लिए भले कितना भी जस्टिफाई कर दे कि सब कुछ बढ़िया है, नहीं नहीं ये तो हमारे मतलब ये तो हम इससे शांति लाएंगे फलाना धमाका, लेकिन कुछ सरकार पे अपने पास ताकतें रखती हैं। अब जैसे भारत में भी यूएपीए पे कंट्रोवर्सी हुई थी, ठीक है, कि इसमें क्या है कि अभी इसको जब अमेंड किया गया था तो इसमें किसी भी इंसान को, ठीक है, अगर उसको लगा कि वो देश के लिए खतरा है तो उठा के जेल में डाल दिया जाएगा। तो अब यही एक्सपर्ट्स का कहना है कि ये भी खतरनाक कानून है, इसमें तो भाई अगर आप कुछ भी फ्रीडम ऑफ स्पीच अगर कुछ थोड़ा सा भी बोल देंगे, क्रिटिसाइज कर देंगे पॉलिसीज को भी, तो भी आपको जेल में पकड़ के डाल दिया जाएगा। तो सरकारों के पास ये कानून रहते हैं। तो अब दोस्तों वैसे तो अगर भारत की बात करें तो केंद्र में, सेंटर में हमारे सिटीजन्स है, भाई हमारा संविधान जो है वो हमारे लिए ही है। अक्सर लोगों को ये बात पता नहीं होती है, लेकिन सब कुछ हम सेंटर में है, बाकी जितनी भी चीजें हैं ना वो हम ही को ही फैसिलिटेट करने के लिए है। हमारे कानून, हमारे संविधान में सारी चीजें लिखी हुई हैं। तो अब egypt में ये जो debauchery है, ये जो debauchery है, ये हर उस इंसान पर लगा दिया जाता है जो अथॉरिटी को क्वेश्चन करता है, या इस तरीके से अगर थोड़ी सी फ्रीडम औरतें लेना चाहती हैं तो यही आरोप लगा के उनको जेल में डाल दिया जाता है। तो अभी जून में ही बेली डांसर समा अल मासरी को भी जेल में डाल दिया गया था। जैसे ही इनका वीडियो वायरल हुआ तुरंत इनको जेल में डाल दिया गया। अब इससे egypt रुक नहीं रहा है, उनको पता है ना, देखिए तो गलत है एक तरीके से, तो लोग रुकेंगे क्यों, लोग और ज्यादा वीडियोस डाल रहे हैं ताकि अथॉरिटी से कन्फ्रंट। एक बार अथॉरिटीज को घुटनों पे तो ला चुकी है egypt की जनता, ठीक है। अरब स्प्रिंग में दोस्तों बैंड बजा दी थी, पसीने छूट गए थे अथॉरिटीज के कि जिस दिन जनता जाग गई ना बेटा, सब हर किसी को बोरिया बिस्तर उठा के भागना पड़ता है। सिंहासन खाली करो कि जनता आती है, बिल्कुल सही बात है। ये लेक्चर था दोस्तों, बारह हजार सात सौ, बारह हजार आठ सौ सब्सक्राइबर है मेरे टेलीग्राम चैनल पे, आप यही ज्वाइन करिएगा। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.